हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे अष्टमी और नवमी पे बनने वाला हलवा। आज हम इस हलवे को बनाएंगे दूध में भिगाकर, बहुत ही नए तरीके से। ये तरीका फ्रेंड्स बहुत ही वायरल हो रहा है और जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं मैं सभी की वीडियो लाइक करती हूँ, कमेंट करती हूँ, तो बदले में मैं भी चाहती हूँ कि वैसे ही सपोर्ट मुझे भी मिले फ्रेंड्स, क्योंकि आप लाइक करना भूल जाते हो और फटाफट कमेंट करके चले जाते हो। ऐसा ना करें, तो पूरा वीडियो देखिएगा, फुल सपोर्ट किया करिए जैसे कि मैं करती हूँ सभी के वीडियो पे। तो चलिए बनाते हैं इस सूजी वाला हलवा। तो यहाँ पे मैंने एक कप सूजी लिया है, एक कटोरी नाप कर लेना है आपको सूजी, क्योंकि मेजरमेंट से ही बनाना है। और यहाँ पे ले लिया है मैंने मलाई के साथ दूध। तो दूध के ऊपर जो मलाई आती है ना, उसे मैंने पूरा ले लिया ताकि क्रीमी क्रीमी सी हमारी हलवा इससे बनेगी। इसे ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए फूलने के लिए फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे सूजी अच्छे से फूल गई है और थोड़ी सी ज़्यादा भी हो गई है, इस तरह से एकदम मुलायम हो गई है ना। तो थोड़ा सा मैंने इसे मिक्स कर लिया था, मलाई थोड़ी मोटी थी। अब यहाँ पे मैंने पैन ले लिया है। तो जितने भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हो उन्हें रोस्ट कर लेना है। तो ये एक रोस्ट करने से क्या होता है ना, इसमें क्रंच बना जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है। कुछ लोग कच्चे भी ड्राई फ्रूट्स डालते हैं, लेकिन इस तरीके से जब डालेंगे ना तो आप टेस्ट में देखोगे क्या बदलाव आता है। यहाँ पे मैंने कुछ बादाम लिए थे, इन्हें मैंने रोस्ट कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे किशमिश लिए। तो किशमिश को अलग से ही रोस्ट करना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही जल्दी जलने लगता है। ये देखिए फटाक से ये फूलने लगती है और फिर जलने लगती है। तो इसे मैंने रोस्ट कर लिया है, किशमिश भी और बादाम भी हमारे रोस्ट हो गए हैं। अब देखिए जो पैन में तेल बचा है ना, तो हमने जो दूध में ये सूजी भिगाई थी, इस तरह से इसे छोटा-छोटा करके पैनकेक जैसे बनता है इस तरह से फैला लेना है। इसे ज़्यादा मोटा नहीं रखना है फ्रेंड्स, पतला ही रखना है ताकि अच्छे से हम इसे फ्राई करेंगे। और आप ये देखना बहुत ही कम समय में और कम तेल में ये बनाएगा, मतलब ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं होगा फ्रेंड्स यहाँ पे। और इस तरह से मैं हाँ, स्माइलीज बना रही थी, हालांकि अच्छे से बन नहीं पाया है और कुछ-कुछ बन भी गया है, ताकि ये छेद करने से क्या होगा, अंदर तक जाके ये पकेगा, एकदम क्रिस्पी करारा हमें करना है। जैसा कि सूजी को भूनते हैं ना, उस तरह से हम इस पैनकेक को भूनेंगे, एकदम लाल कर लेंगे। ये देखिए अंदर तक इसे पकने देंगे ना, बहुत ही बहुत ही ये दूध वाली सूजी बहुत ही टेस्टी लगी थी। मेरे घर पे जब बनाया था सभी को बहुत पसंद आई थी। आप भी जब इस तरह से ट्राई करोगे ना, बहुत ही इसी तरीके से बार-बार बनाना चाहोगे ये सूजी वाला हलवा फ्रेंड्स। तो इस तरह से देखिए हम मैंने पैनकेक को पका लिया है। तेल में बहुत ही कम तेल लगता है, आप सोचिए मत कि इस तरह से पकाएंगे तो बहुत ज़्यादा तेल, बहुत ज़्यादा समय लगेगा, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस तरीके से आप बना के देखना। ये सारे हमारे पैनकेक इस तरीके से मैंने पका लिए थे, तो इन्हें मैं डिश आउट कर लेती हूँ। ये देखिए एकदम इस तरह से हमें सुनहरा भूनना है ताकि अंदर तक पकना चाहिए। तो इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे।
ये देखिए, कम समय में बनता है फ्रेंड्स, ज़्यादा सोचिएगा मत, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इस तरीके से हम इसे तोड़ लेंगे, ठंडा कर लेंगे और खुशबू तो बहुत ही मस्त आ रही थी। हालांकि इसमें हमने कुछ अभी तक डाला नहीं है, लेकिन खुशबू बहुत ही मस्त आ रही थी। और मैं तो यहाँ पे मैंने मिक्सी का जार लिया है और इसे पीस लिया है फ्रेंड्स। ये देखिए, बहुत ही मस्त यहाँ पे ये दिख रहे हैं और खुशबू बहुत ही मस्त आ रही है। तो चलिए अब चाशनी तैयार करते हैं। चाशनी के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी सूजी थी तो एक कटोरी ही चीनी लिया है यहाँ पे, और यहाँ पे ढाई कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ कढ़ाई में। तो डायरेक्टली इसे डाल दिया है। अब हम इसका चाशनी पकाते हैं। तो चाशनी हमें एक तार दो तार नहीं बनाना है, बस इसमें उबाल आने देना। उसके बाद हम ये सारा का सारा सूजी इसके अंदर डाल देते हैं फ्रेंड्स, और फिर हम इसे पका लेंगे। तो इसे पकाने में अब ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो इसमें अच्छा सा उबाल आ रहा था चाशनी में, और हम इसे पलटे से चलाते हुए पकाएंगे फ्रेंड्स। तो ये बहुत ही जल्दी पकते जाएगा, आप देख लेना बहुत ही
कढ़ाई एकदम पूरा लो।
पूरा कढ़ाई बस पूरा सुहाना लो।
जल्दी ये पानी और चाशनी में सोक कर लेगा। ये देखिए गाढ़ा होते जा रहा है।
ये सब इधर आ रहे हैं, बताएगा कौन?
फ्लेम को हमें मीडियम रखना है, ज़्यादा इसे तेज़ नहीं पकाना, नहीं तो ये जलने लगेगा फ्रेंड्स।
हाँ ना देखने।
इस तरह से हमारा हलवा आप देखोगे इस तरीके से बनाएंगे, बच्चे सारे चट कर जाएंगे। बहुत ही मस्त मैंने बनाया था, सभी को बहुत पसंद आया था। तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं, और मैंने यहाँ पे इलायची पीस के रखी थी, इसे ऐड कर दिया था।
सही आवाज है ना वीडियो?
इलायची का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है, किसी भी मिठाई में, हलवे में बहुत अच्छा लगता है। मैं अक्सर इलायची ही डालती हूँ। आपके पास कोई एसेंस हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पे आखिरी में मैंने डेढ़ चम्मच तेल ऐड किया है। आप घी भी ऐड कर सकते हो। घी मेरे यहाँ पे बच्चे नहीं खाते हैं, इसलिए मैंने उसे स्किप कर दिया है फ्रेंड्स। और इसके बाद ये देखिए जब चिपकने लगे तले में यानी कढ़ाई में, ये हमारा हलवा पक के रेडी हो गया। एकदम क्रीमी क्रीमी सा हलवा है फ्रेंड्स, मुंह में जाते ही घुल जाएगा। इस तरह से हलवा मैंने तैयार किया है फ्रेंड्स, तो आप भी ज़रूर ट्राई करना। इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। एकदम मखमली मुलायम सा हलवा हमारा बनके तैयार हो गया। दूध में भीगी हुई सूजी वाला हलवा आपको बहुत पसंद आएगा फ्रेंड्स। ये देखिए बहुत ही मस्त इसमें से खुशबू आ रही है, और हम इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देते हैं। तो लीजिए हमारा हलवा वाला प्रसाद बनके तैयार हो गया। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। रखें अपना ध्यान। Bye bye, thanks for watching.